मेरे प्यारे साथियों, उत्तर प्रदेश में कुरोना महमारी की वज़े से स्तिती बहुत ही जादा बिगड़ रही है। हर तरफ से खबरे आ रही हैं कि बैड्स की कमी है, ऑक्सिजन की कमी है, दबाईयों की कमी है। उत्तर प्रदेश सरकार क्या धर्म है कि वे समस्या बढ़ाने के बजाए और आकणों को छुपाने के बजाए, समस्या को सुलजाने की कोशिश करें और सचाई सामने लाएं। क्योंकि आज जो सितिय है वो सही नहीं है। आप सोचे कि बाइस करोड़ लोगों में से सिरफ पचासी लाख लोगों को वैक्सीन लगी है। आपको रेम डेजेविल के अड्मिनिस्टेशन से पहले डीम के पास जाके स्लिप लेने की ज़रत है। बैड्स उपलब्द नहीं है। ऑक्सीजन उपलब नहीं। हिंदुस्तान दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन मैनुफ्रेक्टरर है। लेकिन हिंदुस्तान में ही कमी हो रही है। क्योंकि हमने अपने पी आर के लिए भगवान जाने किस लिए वैक्सीन को एक्सपोर्ट कर दिया। अलग अलग बेशों में भेज रहे हैं। जबकि हमारे यहां कभी है। इसकी प्लानिंग ठीक तरे से करनी चाहिए। ठीक है नई कि अब भी समय है कि ठोड़ स्ट्राटीजी बनाई जाए। मजबूती से कदम उठाए जाए। और जो सबसे ज्यादा पीरित हैं। जो गरीब जनता हैं। उनके लिए फाइनाशल सपोर्ट मिलनी चाहिए। जो छोटे-छोटे व्यापारी हैं। जो दुकानदार हैं, जिनका फिर से बिजनस बंद होने जा रहा है। उनके लिए खास तोर से कोई पैकेज ढूंडा जाए। मैं आग्रे करना चाहती हूं उत्रप्रदेश सरकार से कि आपका प्रशासन आक्रमक होने के बजाए संवेधन शील बन जाए। कोंग्रेस पार्टी की उत्तरप्रदेश सरकार के साथ राजली तिक मतभेद हो सकती है। वो तो है ही और हमेशन रहेजी। लेकिन इस समय, मैं कहना चाहती हूं कि हम सब एक साथ खड़े हैं। कॉंग्रेस पार्टी जंता के साथ कंदे से कंधा मिलाकर इस महामारी का सामना करेगी। आप सबकी भी जिम्मेदारी बनती है कि सारे नियमों का आप पालन करें। मास्क पहनिये, हो सकता है तो डबल मास्क पहनिये, घर से कम से कम निकलिये, हाथ खूब धोएं। तो इन पर जरूर ध्यान दीजेगा और अपनी जिम्मेदानी भी आप पूरी साथ धानी से आपने भाएं।